नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का MD Classes के यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों हम आपके साथ जुड़ गए हैं, लेकिन थोड़ा सा टेक्निकल प्रॉब्लम होने की वजह से ये क्लासेस 10 बजे से नहीं हो पाई। मैंने एक बार स्टार्ट किया था, लेकिन थोड़ा सा नेट का इशू आ रहा था तो थोड़ी सी प्रॉब्लम हो गई क्लास को लेने में, तो इसके लिए सॉरी है। तो दोस्तों का इशू आ रहा था तो थोड़ी सी प्रॉब्लम। तो दोस्तों हम शुरू करते हैं आज का अपना सेशन। ये हमारा दूसरा लेक्चर है इस, इस सीरीज का। तो बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा पहला क्वेश्चन कह रहा है कर्नाटक स्थित जोंग प्रपात किस नदी पर है? ठीक है, तो इसके ऑप्शन है कावेरी, गोदावरी, शरावती, कृष्णा। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? जल्दी से करिए, कमेंट करके बताइए, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी बताइए। कार्तिक कुमार हेलो भाई, स्वागत है आपका MD Classes पर। इसका राइट आंसर होगा शरावती नदी पे। ठीक है, अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है भैया, निम्नलिखित में कौन ऑपरेटिंग तंत्र नहीं है? ऑपरेटिंग सिस्टम की बात कर रहा है, कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? तो इसका राइट आंसर क्या है? जल्दी बताइए, जल्दी कमेंट करके बताइए। Option number D is the right answer, Opera. Opera क्या है? ये एक ब्राउजर है, ठीक है, ये ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। संजू मीना नमस्कार भाई साहब, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, स्वागत है आपका। राम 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 राम। ठीक है, चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की। हमारे तो तीसरा क्वेश्चन कह रहा लोक नृत्य बोहाग बिहू डॉट में प्रचलित है, ये कहां पे प्रचलित है? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या है? तो इसका राइट आंसर है कि असम। ओके, असम में ये नृत्य होता है, ठीक है, असम में, असम में। संजू मीना ठीक है भाई। सुमन बिस्त ठीक ठीक, राइट आंसर, बहुत सही, बहुत सही, सही है, सही है, असम में। आपको बता दूं, ये कुछ और जानकारी दे देता हूं इस नृत्य के बारे में। ये वहां पे 9 वर्ष की शुरुआत मानी जाती है, ठीक है, 9 वर्ष की शुरुआत मानी जाती है।
ठीक है, और ये लगभग 13 अप्रैल के आसपास पड़ता है, ठीक, 13 अप्रैल के आसपास पड़ता है, ठीक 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 ठीक, बहुत सही भाई लोग, आप लोगों ने बहुत सही सही जवाब दिया है। अमरेंद्र कुमार ठीक है, आपका भी सही है। रमेश चंद्रा गुड मॉर्निंग भाई, जल्दी जल्दी आप लोग जुड़ जाइए, जल्दी जल्दी, इससे हम अपने सेशन को बढ़ाते रहें। चलते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, बुलेट प्रूफ जैकेट बनाने के लिए डॉट तंतुओं का प्रयोग किया जाता है, जल्दी बताइए। तो इसका राइट आंसर होगा केवलर, ठीक है, इसका राइट आंसर है केवलर, इस तंतु का प्रयोग किया जाता है। अब मैं दोस्तों थोड़ा सा और आपको बता दूं कि इस बुलेट प्रूफ जैकेट में बनाने के लिए ये केवल अकेली धातु, ये अकेला पदार्थ नहीं होता है, ठीक है, एक और होता है इसमें जिसको डायनीमा बोलते हैं, ठीक है, ये डी है भाई, थोड़ा ध्यान देना, ठीक है। अमरेंद्र कुमार बी ऑप्शन गलत है भाई आपका, आप देख लीजिए मैं बता रहा हूं, ठीक है। ये एक तरीके का पैरा एरोमेटिक सिंथेटिक फाइबर होता है, ठीक है, ठीक, सिंथेटिक फाइबर होता है, सिंथेटिक फाइबर होता है, ठीक है, सिंथेटिक फाइबर होता है। बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है इंडिया गेट का डिजाइन किसने तैयार किया था, जल्दी बताइए। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत सारे क्वेश्चन पेपर्स में आता रहता है और हमेशा पूछा जाता है ये क्वेश्चन। जल्दी बताइए, जल्दी बताइए। तो इसका right answer sir Edwin Lutyens, ठीक है, right answer option number B is the right answer, ठीक। इन्होंने ही राष्ट्रपति भवन का भी किया है, ठीक है, ये भी ध्यान रखिएगा, राष्ट्रपति भवन, राष्ट्रपति भवन का भी इन्होंने ही डिजाइन किया था। राजू कुमार बी ऑप्शन सही है आपका, सही है। अब बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से कौन कार्बोलिक अम्ल के नाम से जाना जाता है, जल्दी बताइए, जिनको पता है जल्दी जल्दी कमेंट करिए। इसका राइट आंसर होगा option number A is the right answer, okay, phenol को, ठीक है, option number A is the right answer, A is the right answer. बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा देश ब्रिक्स ग्रुप का सदस्य नहीं है, जल्दी बताइए, जल्दी जल्दी जल्दी, बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है ब्रिक्स, क्योंकि इसमें इंडिया शामिल है, जल्दी बताइए।
तो इसका राइट आंसर है इंडोनेशिया। ओके, इंडोनेशिया, ब्राजील, रूस, चीन इसके सदस्य हैं। हम आपको थोड़ा सा ब्रिक्स देश के बारे में बता देता हूं। बी आर आई सी एस का मतलब होता है, बी से क्या हो गया ब्राजील, आर से क्या हो गया रशिया, आई से हो गया इंडिया, सी से हो गया चाइना, एस से हो गया साउथ अफ्रीका। ये संगठन जो है ये 2009 में बना था, ठीक है, और इसमें 2010 में इसने साउथ अफ्रीका जुड़ा था, ठीक है। पहले इसके चार ही कंट्री थे जिसको ब्रिक बोला जाता था, ठीक, पहले ब्रिक बोला जाता था, बाद में प्लस हो गया साउथ अफ्रीका तो इसको ब्रिक्स बोला गया, ठीक है। और इसका अभी ग्यारहवां सम्मेलन हुआ है दो, 2019 में, कहां पे हुआ है? ये हुआ है आपका ब्राजील की राजधानी ब्रासीलिया में, ब्रासीलिया में हुआ है, ठीक है। और इसका थीम जो था, थीम मोस्ट इंपॉर्टेंट तो यही है, थीम, थीम क्या था इसका? इसका थीम बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिसको पता है वो कमेंट कर सकता है। इसका थीम था इकोनॉमिक ग्रोथ, बताता हूं एक मिनट, हाँ, economic growth, economic growth for an innovative future, ठीक है। मतलब हिंदी में इसको बता दो, नवोन्मेषी भविष्य के लिए आर्थिक विकास, नवोन्मेषी है भैया, ये ध्यान रखिएगा आप लोग, या अभिनव भविष्य के लिए आर्थिक विकास आप लिख सकते हैं, ये भी ये सही है। अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बहुत सही भैया राजू कुमार, आपका सही आंसर है, आप बहुत अच्छे स्टूडेंट हैं हमारे। अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। किस देश के साथ भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा जुड़ती है, जल्दी बताइए। ऑप्शन में क्या दे रहा है? नेपाल, पाकिस्तान, चीन, बांग्लादेश। इसका राइट आंसर होगा बांग्लादेश। ओके, अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, यूडियोमीटर किसका मापन करता है, जल्दी बताइए। ऑप्शन में वायुमंडलीय दाब, समय, गैस का आयतन, वाष्प दाब। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, गैस का आयतन, वॉल्यूम ऑफ गैस। ओके, अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये होगा इसका राइट आंसर। अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस प्रकृति का सुरक्षा वाल्व कहा जाता है? प्रकृति का सुरक्षा वाल्व किसे कहा जाता है, जल्दी बताइए, जल्दी जल्दी। इसका राइट आंसर होगा answer number C is the right answer, ज्वालामुखी को। ठीक है, आप सभी को पता होगा ज्वालामुखी क्या होता है।
अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा कार्बन का अपरूप नहीं है? अपरूप पूछ रहा है कार्बन का, भाई साहब जल्दी बताइए। इसमें दे रहा है हीरा, ग्रेफाइट, सी सिक्सटी, मेथेन। जल्दी बताइए, मैं थोड़ा वेट कर रहा हूं। तो इसका ऑप्शन नंबर क्या सही है? राजू कुमार सी ऑप्शन भाई साहब गलत है, ये मेथेन। अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Option number D is the right answer. हाँ रमेश चंद्रा, बहुत सही भाई। बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कैंसर के उपचार के लिए प्रयुक्त उत्कृष्ट गैस है कौन सा है? जल्दी बताइए। कैंसर के उपचार के लिए तो इसका है, हाँ क्या दे रहा है, हीलियम, ऑर्गन, क्रिप्टॉन, रेडॉन। तो इसका राइट आंसर है radon. Option number D is the right answer. जिनको पता होगा बहुत अच्छी बात है। अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में निम्न में से किसने राष्ट्रकूट साम्राज्य की नींव रखी? पूछ रहा है, कह रहा है कृष्ण, ध्रुव, दांती दुर्ग, अमोघवर्ष। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? अमोघवर्ष, ठीक है, नहीं सॉरी दांती दुर्ग इसने रखी थी। Option number C is the right answer. तो दोस्तों मैं थोड़ा सा इन ऑप्शनों के बारे में बता दूं, क्योंकि ये भी राष्ट्रकूट शासक ही रह चुके हैं, ये आप लोग ध्यान दीजिए जो ऑप्शन में दे रहा है। कृष्ण, कृष्ण प्रथम जो था ये दूसरा शासक था, ठीक है, कृष्ण प्रथम जो था दूसरा शासक था, और ध्रुव जो था वो चौथा शासक था, और जो अमोघवर्ष था ये छठवां शासक था। तो ये ध्यान दीजिए, हो सकता है क्वेश्चन में पूछ सकता है कि छठवां कौन था, दूसरा कौन था, चौथा कौन था, तीसरा कौन था, तो ये ऐसे क्वेश्चन में भी पूछ सकते हैं। अब बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, यह किसने प्रस्तुत किया, यह किसने प्रस्तुत किया कि सभी पौधे एवं जंतु कोशिकाओं से बने हैं तथा कोशिका जीवन की मूलभूत इकाई है? जल्दी बताइए, जिनको पता है जल्दी बताएं। तो इसका राइट आंसर है एम सील्डन तथा टी स्वान ने, ठीक है, M Schleiden and T Swan ने इसका प्रतिपादन किया था, ठीक है। ये होगा आपका option number A is the right answer. Ramesh Chandra ji भाई साहब बहुत सही, चलिए ऐसे ही करते रहिए, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन संघीय सरकार की एक शाखा नहीं है? पूछ रहा है संघीय गवर्नमेंट की कौन सी एक ब्रांच नहीं है।
तो इसका राइट आंसर क्या होगा? Media. Option number D is the right answer. नहीं है पूछ रहा है भाई, कल भी मैंने जिक्र किया था कि नहीं है, ये आप ध्यान दिया करिए, जहां नहीं रहे वहां पे तुरंत आप उसको ऐसे गोला बना लीजिए जिससे आप हाईलाइटेड हो जाए, ठीक है। न्यायपालिका, कार्यपालिका, विधायिका ये संघीय सरकार की एक शाखाएं होती हैं, बल्कि मीडिया नहीं है, ठीक है। अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या करा है? कम तापमान को मापने के यंत्र को कहा जाता है, क्या कहा जाता है जो कम तापमान को मापा जाता है? ये क्वेश्चन कल की भी क्लास में था, मैंने जानबूझ के इस क्वेश्चन को रखा है कि देखें कौन कौन लोग बता पा रहे हैं जो कल आए थे, कमेंट करके बताइए। कल भी एक क्वेश्चन था हमारे पेपर में, तो इसीलिए मैंने डाल दिया इसको कि देखते हैं कौन बता पाता है, पढ़ाने का कुछ फायदा हुआ कि नहीं हुआ। या संध्या कुमारी सही है आपका, बहुत सही, nice. Cryometer, option number B is the right answer. Okay, अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। केरल में समुद्री तट की रेत में भरपूर मात्रा में क्या पाया जाता है? पूछ रहा केरल में समुद्री तट की रेत में भरपूर मात्रा में क्या पाया जाता है? कैल्शियम, रेडियम, थोरियम, मैग्नीशियम, चार ऑप्शन है हमारे पास। इसका राइट आंसर क्या होगा? थोरियम। सबसे अधिक थोरियम पाया जाता है। थोरियम क्या है जल्दी बताइए। मैं आपको बता दूं कि इसकी खोज कब हुई थी? 1828 ईस्वी में, ठीक है। थोरियम की खोज हुई थी, खोज करता थे जोन्स बर्जिलियस, ठीक है, जोन्स, ठीक है, इन्होंने खोज किया था जोन्स बर्जिलियस ने, ठीक है। और इसका उपयोग किस कहां किया जाता है थोरियम का? एक कार्बनिक यौगिक भी है ये, और इसका मुख्य ये एक तरीके का उत्प्रेरक होता है, ठीक है, इसका उपयोग उत्प्रेरक के रूप में किया जाता है, जिसको कैटालिस्ट बोलते हैं, कैटालिस्ट बोला जाता है इसको, ठीक है। और ये एक तरीके, और जो मेन उपयोग है इसका वो गैस मेंटलों, उद्दीप्त गैस मेंटल जो होते हैं, जो गर्म गर्म गैस मेंटल होते हैं, उनमें प्रयोग किया जाता है इनको, ठीक है, गर्म गैस मेंटल, ठीक है।
तो मैंने बता दिया आपको बहुत सारे इसके बारे में कुछ जानकारी बता दी मैंने। अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सुमन बिस्त नाइस आंसर आपका भैया 1828 सही है आपका। अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, देश का प्रथम विधि अधिकारी कौन होता है? जल्दी बताइए। विधि अधिकारी पूछ रहा है देश का, मतलब केंद्र का। इसका राइट आंसर है, क्या पूछ रहा है इसमें भारत, अब इसमें ऑप्शंस दे रहे हैं, भारत का मुख्य न्यायाधीश, महान्यायवादी, विधि मंत्री, महा, महान्यायकर्ता। तो इसका राइट आंसर है अटॉर्नी जनरल, महान्यायवादी, ठीक है। ये है, ये हमारा पहला विधि अधिकारी होता है, ठीक है। आर्टिकल 76 वन के तहत, ठीक है, राष्ट्रपति के द्वारा जो सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश का पद धारण करने के योग्य होता है, धारण उसको बनाया जाता है महान्यायवादी, ठीक। और स्टेट में कौन होता है? स्टेट में कौन होता है जल्दी बताइए आप लोग भैया। स्टेट में होता है एडवोकेट जनरल, स्टेट में एडवोकेट जनरल होता है, ठीक है, यही काम करता है वो, वो स्टेट का होता है, ठीक। अब बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये भी सलाहकार ही होता है, विधि सलाहकार स्टेट गवर्नमेंट का। अब बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, शरीर में सबसे लंब बड़ी धमनी कौन सी है? जल्दी बताइए। द लार्जेस्ट, हाँ हाँ भैया बताइए क्या होगा इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन दे रखा है चक्रीय धमनी, गुर्दे की धमनी, यकृत धमनी, महाधमनी। तो इसका राइट आंसर महाधमनी। ओके, अब बढ़ते हैं option number D is the right answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, अचानक किसी गतिविधि के दौरान किसी अम, अम्ल निर्माण के कारण हमारी मांसपेशियों में ऐंठन उत्पन्न होती है, किसकी वजह से होती है ये ऐंठन उत्पन्न? ये क्वेश्चन पूछ रहा है हमारे, अचानक किसी गतिविधि के दौरान किस अम्ल निर्माण के कारण हमारी पेशियों में ऐंठन उत्पन्न होती है? ऑप्शन में क्या है, लैक्टिक अम्ल, पायरुविक अम्ल, कार्बोनिक अम्ल, ऑक्सैलिक अम्ल। चार ऑप्शन हमारे दिए हुए हैं। तो इसका राइट, राइट आंसर क्या होगा, lactic acid. Option number A is the right answer. Option number A is the right answer. बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन का, आर्थिक विकास आमतौर पर डॉट डॉट के साथ युग्मित है। आर्थिक विकास पूछ रहा है भैया, युग्मित किसके साथ होता है आर्थिक विकास?
तो ये होता है मुद्रा स्फीति के कारण के साथ, ठीक है, मुद्रा स्फीति के साथ इन्फ्लेशन होता है भैया। अब मुद्रा स्फीति के बारे में तो लोगों को पता ही होगा, थोड़ा सा मैं आपको डिटेल बता देता हूँ मुद्रा स्फीति रियल में होती क्या है, ये भी आप जान लीजिए, बहुत जरूरी है। इकोनॉमिक्स का टर्म है ये एक। किसी अर्थ बता देता हूं ऐसे, किसी अर्थव्यवस्था में सामान्य कीमत लगातार बढ़े और मुद्रा, मुद्रा का मूल्य कम हो, ठीक है, मतलब क्या है, कीमत जो है वो बढ़े, ठीक, और मुद्रा का मूल्य जो है वो कम हो, तो मुद्रास्फीति पैदा हो सकती है, ठीक है। लेकिन अगर बढ़ हो घट रही है तो वहां पे मुद्रास्फीति नहीं होगी, जब लगातार कुछ टाइम के लिए बढ़ती है तो होता है ये, ठीक है। अगर बढ़ती घटती रहती है तो नहीं होता है। अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर 22, सॉरी, निम्नलिखित में से कौन कांग्रेसी समाजवादी दल से संबंधित नहीं है? कांग्रेसी समाजवादी की बात कर रहा है, कांग्रेसी समाजवादी दल के नेता की बात कर रहा है, कांग्रेसी समाजवादी दल के नेता कौन नहीं है? ऑप्शन में आचार्य नरेंद्र देव, राम मनोहर लोहिया, जयप्रकाश, सुभाष चंद्र बोस। तो राइट आंसर क्या होगा? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी बार क्वेश्चनों में पूछा जा चुका है। तो इसका right answer option number D is the right answer, Subhash Chandra Bose. Okay, option number D. अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, कृषि और संबद्ध क्षेत्रों में योजना तैयार करने और सामान्य कर, समन्वय करने के लिए सर्वोच्च निकाय, ठीक है, निकाय के बारे में पूछ रहा है, कौन योजना तैयार करता है कृषि संबंधित। ऑप्शन में दिया है भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, रा, राज्य व्यापार निगम और नाबार्ड। क्या होगा इसका राइट आंसर? राइट आंसर है इसका भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद, option number A is the right answer. Okay, अब बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, पाल वंश के पतन के बाद बंगाल में किस राजवंश ने अपना शासन स्थापित किया? पाल वंश की बात कर रहा, पाल वंश के बाद, पाल के बाद कौन आया था? पाल के बाद आए थे सेन, सेन राजवंश आया था, ठीक है। इसका right answer option number A is the right answer, Sen वंश। इसका संस्थापक कौन था, जल्दी बताइए कमेंट करके। इसका संस्थापक सामंत सेन।
ये संस्थापक था। और पाल वंश का संस्थापक था गोपाल। ये ध्यान रखिए, दोनों पूछे जाते हैं क्वेश्चन, इसलिए मैंने बता दिया आप लोगों को। अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में धन विधेयक की परिभाषा किस अनुच्छेद में की गई है? धन विधेयक कहाँ पे है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत सारे पेपर्स में बहुत तरीके से पूछा जाता है। तो इसका ऑप्शन, ऑप्शन में दिया हुआ है अनुच्छेद आर्टिकल 56, आर्टिकल 110, आर्टिकल 252, आर्टिकल 256। किसमें है जल्दी बताइए। Option Sandhya Kumari right answer, Sandhya Kumari बहुत सही। हाँ, option number B is the right answer, 110 में दिया हुआ है, ठीक है। अब बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ सामान्यतः मूत्र, सामान्यतः जो मूत्र में पाया जाता है, यूरिन में पाने वाला सामान्यतः कौन सा पदार्थ है ये पूछ रहा है। तो ऑप्शन में रक्त प्रोटीन, क्रिएटिनिन, लाल रक्त कोशिकाएं, श्वेत रक्त कोशिकाएं। जल्दी बताइए। जिसका right answer option number B is the right answer, creatinine, ठीक है। Option number B is the right answer. अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तुम्हारे नेक्स्ट क्वेश्चन, कीमतों को नियंत्रित करने में निम्नलिखित में से किस प्रकार का बाजार कीमतों को नियंत्रित करने में असमर्थ रहता है? ऑप्शन में एकाधिपत्य, पूर्ण स्पर्धा, अल्पाधिकार, एकाधिकार। तो इसका राइट आंसर होगा परफेक्ट कंपटीशन, ठीक है। कहीं कहीं आपको स्पर्धा की जगह प्रतियोगिता भी मिल सकती है, तो आप लोग ध्यान दें इस बात का, ठीक है। प्रतियोगिता भी हो सकती है कहीं कहीं। ये पूर्ण स्पर्धा का मतलब ये हुआ कि ये बाजार नियंत्रित नहीं कर पाता, क्योंकि इसमें कोई भी कीमत आदमी तय नहीं कर सकता है, कोई भी बाजार इसकी कीमत तय नहीं कर पाता है इस पूर्ण स्पर्धा में, क्योंकि सब में स्पर्धा होती है और वो अपने अलग-अलग तरीके से अपने सामानों का क्रय और विक्रय करते हैं, ठीक है। अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। राज्यपाल के विवेकाधिकार कहां पर सीमित हैं? पूछ रहा राज्यपाल के विवेकाधिकार कहां पर सीमित है? मुख्यमंत्री की नियुक्ति, मंत्रालय की बर्खास्तगी, विधानसभा को भंग करना, विधेयकों को स्वीकृति देना। कहां पर सीमित की बात कर रहा है? सीमित है। तो option number D is the right answer, विधेयकों को स्वीकृति देना, ये इनके यहाँ पे अधिकार इनके सीमित हो जाते हैं, ठीक है। अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
संध्या कुमारी आप सही है आपका, बहुत अच्छी स्टूडेंट है हमारी, ऐसे ही करते रहिए। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। राजू कुमार, ठीक है भाई, आपका भी सही है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। गैल्वेनोमीटर को किसके साथ जोड़कर उसे वोल्ट मीटर बनाया जाता है, बताइए जल्दी। किसके साथ जोड़ने की वो वोल्ट मीटर, कौन सी श्रृंखला जोड़ दें हम कि वो वोल्ट मीटर में चेंज हो जाए गैल्वेनोमीटर, जल्दी बताइए। ऑप्शन ए दे रहा है, ऑप्शन है हमारा स्क्रीन पे आपके, समांतर उच्च प्रतिरोध, समांतर निम्न प्रतिरोध, समा श्रृंखला में उच्च प्रतिरोध, श्रृंखला में उच्च प्रतिरोध, श्रृंखला में उच्च प्रतिरोध। सॉरी दोस्तों, ये थोड़ा सा उच्च के जगह या निम्न हो जाएगा, ठीक है, ये थोड़ा सा दिक्कत हो गया है, ध्यान दें, लिखने में कहीं टाइपिंग में दिक्कत हो गई है, तो इसको आप लोग ध्यान दे दीजिए एक बार। अब हम अपने तरफ से माफी मांग रहे हैं आपके लिए। तो ऑप्शन क्या होगा इसका सही? Option number C is the right answer, श्रृंखला में उच्च प्रतिरोध, हायर रेजिस्टेंस, ठीक है। अगर हम किसी श्रेणी में हायर रेजिस्टेंस को जोड़ दें तो वो वोल्ट मीटर में कन्वर्ट हो जाएगा। अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, यह निर्णय लेने का अधिकार किसको है कि बिल मुद्रा बिल है अथवा नहीं। पूछ रहा है कि धन विधेयक जो होता है वो कौन डिसाइड करता है कि धन विधेयक है या नहीं है। ऑप्शन में लोकसभा का अध्यक्ष, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, वित्त मंत्री, जल्दी बताइए। इसका राइट आंसर है लोकसभा का अध्यक्ष, ठीक है, राइट आंसर यही है, option number A is the right answer. Lok Sabha का अध्यक्ष ही डिसाइड करता है, ना कि प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति और वित्त मंत्री, ठीक है। अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चारू गुप्ता सही है आपका, राजू कुमार आपका भी सही है, नाइस नाइस, आप लोग बहुत अच्छे स्टूडेंट हैं हमारे। ला ओके ओके, मजाक कर रहे हो भाई, लाल लालू मनी बिल, ओह। बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हिमालय पर्वत किस प्रकार के पर्वत का उदाहरण है, जल्दी बताइए। पूछ रहा है हिमालय पर्वत किस प्रकार के पर्वत का उदाहरण है। एक है परतदार पर्वत, ब्लॉक पर्वत, प्राचीन पर्वत, अपशिष्ट पर्वत, जल्दी बताइए। इसका right answer option number A, परतदार मतलब वलित पर्वत, इसको कहीं कहीं वलित भी बोला जाता है, ये भी ध्यान रखिए, फोल्ड माउंटेन। भाई ये गलत है आपका, डी वाला ऑप्शन नहीं होगा।
प्रीति राज सही है आपका। अब बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। परमाणु विस्फोटन किसके द्वारा प्रेरित होता है? मतलब परमाणु विस्फोट, विस, इसमें प्रस्फोटन लिखा हुआ है तो इसके विस्फोटन होगा, एरर है थोड़ा सा, तो आप ध्यान दीजिए। तटीय न्यूक्लियर अभिक्रिया, रासायनिक अभिक्रिया, नियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया, अनियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया पूछ रहा है। इसका राइट आंसर होगा अनियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया। जब अनियंत्रित होगा तभी तो विस्फोट होगा भाई, ठीक है। ये सिंपल सा बात है, ये ये ध्यान रखिए आप। अब बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन, थाइमस ग्रंथि किस हार्मोन्स को पैदा करती है, उसे क्या कहते हैं? थाइमस ग्रंथि के बारे में चर्चा बात कर रहा है, जल्दी बताइए। ऑप्शन दिख रहा है आपको स्क्रीन पे। इसका राइट आंसर होगा thymosin. Okay, option number B is the right answer. Ramesh Chandra ये भाई गलत देख लीजिए, अब मैंने आपको सही बता दिया है। वायुमंडल की किस परत में ओजोन परत पाई जाती है, जल्दी बताइए। ओजोन परत की बात कर रहा है, कहां पाई जाती है? जीनोस्फीयर, जोनोस्फीयर, स्ट्रेटोस्फीयर, आयनोस्फीयर। क्या होता है? स्ट्रेटोस्फीयर में के नीचे पाई जाती है परत, ठीक है। इसको हिंदी में क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं सम, समताप मंडल। ओके, समताप मंडल, ठीक, ये बोलते हैं इसको। अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तुम्हारा नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन, कौन सा हार्मोन हड्डियों की वृद्धि का नियंत्रित करता है? हड्डियों की वृद्धि का को नियंत्रित करता है, सॉरी, हाँ, which hormones control the growth of bones? बोला S T H hormones, T S H hormones, G T H hormones, L T H hormones. क्या होगा जल्दी बताइए। ये होगा option number A is the right answer, S, S T H hormones, ठीक है। ये बेसिक एनिमल में होता है, ठीक है, एनिमल्स में, जानवरों में। और ह्यूमंस में जो होता है, ह्यूमन में उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं एच जी एच बोलते हैं उसको, ठीक है, ये ध्यान दीजिएगा। इस, उसको बोलते हैं सोमोट्राफिन, फिर नहीं चल रहा, सोमोट्राफिन बोलते हैं इसको, ठीक है। और, और एस टी एच को क्या बोलते हैं? सेमोट्रोट्रोफिन बोलते हैं इसको। एस टी एच को क्या बोलते हैं? सो अरे सोमोट्रोट्रॉफिन बोलते हैं उसको, ठीक है। अब बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हाँ आपका सही है। The dramatic decade the Indira Gandhi years पुस्तक के लेखक कौन है? जल्दी बताइए। ये तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है, तो सबको आना चाहिए। ऑप्शन नंबर, ऑप्शन में दे रहा है प्रणब मुखर्जी, सचिन तेंदुलकर, चेतन भगत, राहुल गांधी। जल्दी बताइए। इसका राइट आंसर प्रणब मुखर्जी, ठीक है, इन्होंने लिखा है, ठीक है। Option number A is the right answer. बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जल्दी जल्दी करेंगे थोड़ा स्पीड में, क्योंकि कल बहुत सारे कमेंट आए, सर थोड़ा स्पीड में कराइए। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। उष्णकटिबंधीय पतझड़ वन में समान, सामान्य रूप से पाया जाने वाला पौधा कौन सा है? सामान्य उष्णकटिबंधीय वन में भैया पूछ रहा है क्वेश्चन। उष्णकटिबंधीय वन में तो बता दूं मैं आपको, उष्णकटिबंधीय वन होते कहां कहां पाए जाते हैं? ये साउथ और नॉर्थ में जितने 28 डिग्री पे होते हैं एरिया, वहां पे ये वन पाए जाते हैं। यहाँ पे 170 से लेकर के 200 सेंटीमीटर तक वर्षाएं होती हैं, इसलिए इसे उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन बोला जाता है। इसका राइट आंसर होगा option number D is the right answer, सागौन के पौधे, पेड़, सॉरी सागौन बहुत ज्यादा मात्रा में यहाँ पाया जाता है और सामान्यतः देखा जाता है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नहीं, नहीं यूकेलिप्टस नहीं है भाई, option number A Bunty Kumar नहीं भैया, ये नहीं होगा। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। वे वस्तुएं जो या तो उपभोग अथवा विनिवेश के लिए निर्धारित हैं क्या कहलाती हैं? अंतिम वस्तुएं, गिफिन वस्तुएं, निम्न स्तरीय वस्तुएं, मध्यवर्ती वस्तुएं। इसका राइट आंसर होगा option number A is the right answer. Okay, निम्न वस्तु, अंतिम वस्तुएं। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, लाल भूरा ओरंगुटान वर्षा वन किन जंगलों में पाया जाता है? ओरंगुटान क्या है जल्दी बताइए। ओरंगुटान एक प्रकार का जानवर है, ठीक है, बंदरों की तरह दिखता है ये, ठीक, ये पाया जाता है बोर्निया और उत्तरी सुमात्रा में, ठीक। Option number A is the right answer, Borneo और सुमात्रा में पाया जाता है ये। अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। किस बॉलीवुड अभिनेता अभिनेत्री ने हाल ही में एक किताब लॉन्च की है? Bollywood the films the songs the stars, जो मुंबई में भारतीय सिनेमा पर आधारित है। ऑप्शन अनुपम खेर, सलमान खान, विद्या बालन, अमिताभ बच्चन। तो राइट आंसर होगा अमिताभ बच्चन जी ने, ठीक है, अमिताभ बच्चन जी ने इसको लिखा है। अब बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आजकल सड़कों पर रोशनी के लिए प्राय पीले लैंप का प्रयोग किया जाता है। उन लैंपों में निम्नलिखित में से किस गैस का प्रयोग किया जाए? स्ट्रीट लाइट की बात कर रही है, स्ट्रीट लाइट लैंप की, स्ट्रीट लाइट लैंप की बात कर रहा है। क्या है इसमें, क्या प्रयोग किया है? ऑप्शन है सोडियम, नियॉन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन। तो इसका ऑप्शन है option number A is the right answer, sodium. Okay, A is the right answer. अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कौन सा अम्ल रबर, वस्त्र, रंगाई, चमड़ा एवं इलेक्ट्रोप्लेटिंग उद्योग में प्रयोग में आता है? कौन सा अम्ल है भैया ये? ऑप्शन है एथेनाइल अम्ल, मेथेनाइल अम्ल, मेलोनिन अम्ल, ब्यूट-, ब्यूटाइरिक अम्ल। ब्यूटाइरिक अम्ल है भैया। ऑप्शन बताइए, बताइए आंसर जल्दी जल्दी। तो इसका ऑप्शन नंबर बी मेथेनाइक अम्ल, मेथेनाइक एसिड, ठीक है, option number B is the right answer. अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। पीनियल ग्रंथि से कौन सा हार्मोन स्रावित होता है? पीनियल ग्रंथि की बात कर रहा है। पीनियल ग्रंथि कहां पाई जाती है, जल्दी बताइए। पीनियल ग्रंथि को ही हमारी तीसरी नेत्र बोला जाता है, तीसरी नेत्र ये ब्रेन में पाई जाती है, ठीक है। ये क्या नियंत्रित करती है? जागना, सोना और मौसम, ये हमको नियंत्रित करती है, बताती है, ठीक है। इसका राइट आंसर क्या होगा, जल्दी बताइए। ऑप्शन नंबर ए में मेलाटोकिन, मेलाटोनिक, ठीक है, option number A is the right answer, melatonin. Okay, ये स्रावित करती है ये, ठीक है, ये पीनियल ग्रंथि। अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन, सुगारू जंगल संयोजक निम्न में से किनके बीच हुआ था? सुगारू जंगल संयोजक की बात कर रहा है, स्ट्रीट की बात कर रहा है, ठीक। तो ऑप्शन में है होकाइडो तथा होन्सु, होन्सु तथा शिकोकू, होन्सु तथा क्यूशु, क्यूशु तथा शिकोकू। तो option number A is the right answer, Honshu तथा होकाइडो तथा होन्सु, ठीक है, होकाइडो तथा होन्सु के बीच में हुआ है, ठीक। अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से भारत का कौन सा पड़ोसी देश अफीम का सर्वाधिक उत्पादक है? अफीम का सर्वाधिक उत्पादक कौन है? इसका right answer Afghanistan. Okay, Afghanistan, option number B is the right answer. अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। उस समय जबकि जनता का उत्साह चरमोत्कर्ष पर था, वापस लौटने का आदेश देना राष्ट्रीय दुर्भाग्य से कम न था, किसने कहा है था? ठीक है, ये पूछ रहा है किसने कहा था? जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस, हिटलर, पोरस। जल्दी बताइए। इसका होगा Subhash Chandra Bose, option number B is the right answer. Subhash Chandra Bose ji ने कहा था ये बात, ठीक है। अब बढ़ते अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
दैना नैदानिक डायग्नोस्टिक्स जिसको बोलते हैं, अल्ट्रासाउंड की खोज किसने की थी? जल्दी बताइए। ऑप्शन में Alexander Fleming, Ian Donald, A Laveran, Robert Koch. किसने की थी जल्दी बताइए? इयान डोनाल्ड ने की थी, ये ध्यान रखिए, बहुत बार पूछा जाता है। इयान डोनाल्ड ने की थी। Option number B is the right answer of this question. अब बढ़ते हैं, संध्या कुमारी सही है आपका। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। पृथ्वी की सतह से प्रतिबिंब के कारण ऊर्जा की हानि क्या है? पृथ्वी की सतह से, पृथ्वी की सतह से प्रतिबिंब के कारण ऊर्जा की हानि क्या है, इसको क्या बोलते हैं? ऑप्शन में दिया समुद्री प्रभाव, महाद्वीपीय प्रभाव, एल्बिडो, भूमंडलीय उष्मीकरण। इसको क्या बोलते हैं? एल्बिडो। ठीक है, एल्बिडो बोला जाता है इसको। Option number C is the right answer. अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चार्ल्स लॉ निम्न में से किस दो के बीच संबंध का व्याख्या करता है? चार्ल्स लॉ क्या बोलता है, क्या डिस्क्राइब करता है चार्ल्स लॉ? जल्दी बताइए। मात्रा और तापमान, मात्रा और दबाव, दबाव और तापमान, मात्रा और अणुओं की संख्या। क्या होगा राइट आंसर? होगा volume and temperature, volume and temperature. Option number A is the right answer of this question. Volume और टेम्परेचर, मात्रा और तापमान को, ठीक है, इनके बीच के संबंध को ये बताता है चार्ल्स लॉ। अब बढ़ते अपने आखिरी क्वेश्चन की तरफ। भारत में हाल में प्रारंभ किया गए वायु गुणवत्ता सूचकांक में निम्नलिखित में से कौन सा प्रदूषक सम्मिलित नहीं किया गया है? गुणवत्ता सूचकांक जो जारी किया गया उसमें कौन नहीं है शामिल, कौन सा, किस चीज को शामिल नहीं किया गया? सूक्ष्म विघटित पदार्थ, ओजोन, क्लोरो, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, कार्बन मोनोऑक्साइड, क्या नहीं है? Option number B is the right answer, ozone. Ozone को शामिल नहीं किया गया है, ठीक है, ozone. Option number B is the right answer. तो आज का सेशन हमारा यहीं पे समाप्त होता है। तो दोस्तों अगर ये सेशन आपको अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को लाइक, शेयर और फॉलो करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को जरूर दबा दें जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। स्वीटी राज जी सर, जी जी आप बहुत सही हैं। और रमेश चंद्र जी दोस्त। तो दोस्तों आज का सेशन यहीं पे समाप्त होता है। कल फिर मिलेंगे इसी टाइम पे आपके साथ 10 बजे। तब तक के लिए नमस्कार।